हेलो जी हेलो क्या हाल है आप सबी के निसान ने कस्टोमर्स के लिए मैगनाइट का नया फेसलिप मॉडल लॉंच कर दिया है पैस्ती सीजन में अगर आप नई का खरीब देगा प्लान कर रहे हैं तो आईए आपको निसान की इस नई कॉम्पक्ट एस्यो के बारे में मैं डिटेल में बताता हूँ वीडियो के इंट तक जरूब ने रहेगा सीजन स्टार्ट होते ही निसान ने इंडियन मार्गेट में कस्टोमर्स के लिए निसान मैगनाइट पेसलिप मॉडल को लॉंच कर दिया है नए डिजाइन और लेटेस्ट फीचर्स के साथ इस कॉम्पक्ट एस्योवी की एंट्री हुई है इसके रिडिजाइनिंग, फ्रेंट ग्रिल, नए हैडलाइट और काफे कुछ इसमें नए इंट्रस्टिंग देखने को मिलेगा इस SUV के रियर में नए LED टेल लैंप्स, नए बंपर डिजाइन, नए अलॉई वील्स और 6 स्पोक टूल टोन अलॉई वील्स दिये गए है न्यू फीचर्स के अगर हम बात करें तो इसमें आपके आड़ोन हो जाएंगे ब्लैक और ओरेंज टूल टोन थीम देखने को मिलेगी कार में वायरलेस, एपल कारप्ले और एंड्रोइट ओटो के साथ बड़ा इंफोटेन्मेंट सिस्टम, आटोमाटिक क्लाइमेट कंट्रोल, बड़ा डिजिटल ड्राइवर डिस्प्ले, वायरलेस चार्ज स्पोर्ट और सिंगल पैंसन रूफ मिलेगा इस SUV में चार अम्बियंट इंटिरियर लाइट्स, 366 लीटर बूट स्पेस, 10 लीटर ग्लोव बॉक्स और हर टोर में एक लीटर बॉडल रखने की जगा मिलेगी इस कॉम्पक्ट SUV में 55 से जादा एक्टिव और पैसिव सेफटी फीचर्स दिये गए हैं इस गाड़ी के सभी वेरियंट्स में 6 एयरबैक्स और टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिलेगा आईए जानते हैं निसान मैगनाइट फेसलिफ्ट के इंजिन के डिटेल्स के बारे में फेसलिफ मॉडल में एविलेबल मॉडल वाला ही इंजिन दिया गया है इस SUV में 1 लिटर टर्बो पेटरोल इंजिन है जो 99 बहप पावर जनरेट करता है कमपनी ने ये दावा किया है कि 5 स्पीड मैनुल ट्रांसमीशन वाली इस कार के अंदर 20 के MPL तक का आपको मैलेज देखने को मिल जाएगा ये मॉडल 5 स्पीड आउनमेटिक मैनुल ट्रांसमीशन में भी एवलेबल है एक लीटर पेटरोल में ये गाड़ी 17.4 किलोमेटर का मालेज देगी इस कार के 6 वैरियंट्स उतारे गए है वीजा, एसेंटा, वीजा प्लस, टेकना, एनकनेक्टा और टेकना प्लस एड़ी एंडम प्राइस की बात करें इस कार की तो निसान मैगनेट का फेसलेक मोडल 5,99,000 रुपे की स्टार्टिंग कीमत से लॉंज किया गया है ये एक शोरों वेल्यू आपको बता रहों और एक चीद और आपको बताना भूल गया इसके अंदर आपको इस बार मिलने वाला है नियो इंटेलिजेंट की जो की 60 मेटर तक की आपको रेज देखने को मिलेगी उस की के अंदर तो ये सारी चीज अपग्रेड होकर आई है वेल्यू भी मैंने आपको बता दी है आपको कैसी लगी ये कार मुझे कमेंट डाउन करके जरूर बताईएगा उमीद करता हूँ आपको इस वेडियो बहुत पसंद आई होगी अगर पसंद आईए तो वेडियो पर लाइक करना बिल्कुल न भूले और अगर आप चैनल में नए है तो सब्सक्राइब भी जरूर से कर दे मिलेंगे बहुत जल्द आप सही गुरने वेडियो में तब तक के लिए शबा खैर